Hello everyone, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे कटहल की बहुत ही बढ़िया सी मसालेदार चटपटी हल्की सी ग्रेवी वाली सब्जी, जो कि बहुत ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी। और इसलिए मुझे लगा कि क्यों ना मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूं। ये हम बिल्कुल कम ऑयल में बनाएंगे, बिना फ्राई किए, और देखिए बिल्कुल नए तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने आधा किलो कटहल लिया। इसको हमने हाथों पे तेल लगाकर फिर कट करना है। छिलका उतारना थोड़ा मुश्किल होता है, कोई बात नहीं, शार्प नाइफ ले लीजिए। और हाथों में ऑयल लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, नहीं तो ये चिपक जाएगा। और हमने ले लिए तीन प्याज, तीन टमाटर, साबुत हरी मिर्च, साबुत मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, और ये है जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये है हमारे टोटल इंग्रेडिएंट्स। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे कटहल को, हम इसको बॉईल करेंगे। बॉइलिंग करने से इसका जो लेसलापन है वो बिल्कुल निकल जाएगा, वो पानी में आ जाएगा। और हम इसको बिना फ्राई किए बनाएंगे, क्योंकि अगर हम फ्राई करके बनाते हैं तो बहुत हैवी हो जाता है। तो अब हमने पैन में डाला सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल में बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। फिर साबुत मसाले और तीन प्याज पतले पतले लंबे लंबे काट के हमने इसमें डाल दिए हैं। और इनको हमने पिंकिश और थोड़ा सा डार्क डार्क पिंक करना है। और इसमें मैंने डाला नमक, वो तो हम डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। और नमक डालकर हाई फ्लेम पर अच्छे से हमने इसको जैसे ब्राउन सा कलर आ जाए, क्योंकि कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए और ब्राउन सा कलर आए तब तक भूनते रहेंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद हम इसको अच्छे से करछी चलाएंगे ताकि जो जिंजर गार्लिक का कच्चापन है वो भी अच्छे से ख़त्म हो जाए। और इसको भूनना है मसाले को अच्छे से, जैसे हम नॉन वेज बनाते हुए मसाला अच्छे से भूनते हैं, सेम टू सेम प्रोसेस है। मसाला बहुत ही बढ़िया सा भुना हुआ होगा तो kathalkisabji भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। देखिए जैसे मैं बॉयल ये बॉयल कर रही हूँ तो ये ऊपर आप नोटिस कर रहे हैं ये झाग आनी शुरू हो गई है, तो ये इसका लेसलापन है जो निकल रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे red chilli powder and turmeric powder, लाल मिर्च और हल्दी। लाल मिर्च और हल्दी डालकर भी हम इसको अच्छे से भूनते रहेंगे। और नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें, जब ये अच्छे से मसाला हमारा देखिए प्याज ब्राउन हो गए तो हम इसमें डाल देंगे छोटे छोटे काट के टमाटर और हरी मिर्च लंबी कटी हुई। लंबी कटी हुई हरी मिर्च बहुत टेस्टी लगती है मुझे सब्जी में, आप भी ऐसे डालिए, बहुत अच्छी लगती है सब्जी में इसका फ्लेवर। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है कड़छी चला के मसाले को, और फिर हम इसको ढक देंगे लो फ्लेम पर टू थ्री मिनट्स के लिए, ताकि जो प्याज टमाटर हैं अच्छे से गल जाएँ। और देखिए इसमें बॉयल आ गया कटहल में। अब हम कर देंगे गैस बंद। और गैस बंद कर देखिए इसका आपको ये वाइट कलर दिख रहा होगा, ये इसकी जो लेसलापन है ये सब निकल आया है बाहर। अब हम इसको वॉश कर लेंगे खुले पानी में। नल चला के इसको अच्छे से धो लीजिए। और जैसे हम इसको बॉईल करते हैं तो ये फिफ्टी परसेंट तक उसी में ही कुक हो जाता है। तो आप चेक कर लीजिएगा, हल्का सा ये गल गया है। और इधर हमारा जो मसाला हमने ढका था ये भी अच्छे से गल गया। और इसको अच्छे से भून लीजिए कि हल्का सा भी पानी ना रहे और प्याज टमाटर अच्छे से बिल्कुल मैश हो जाएँ। जितना मसाला भुना हुआ होगा सब्जी में फ्लेवर उतना ही बढ़िया आएगा। जैसे कि हम नॉनवेज बनाते हैं तो उसमें भी हम जितना मसाला भूनते हैं सब्जी हमारी उतनी ही टेस्टी बनती है। तो ये एक तरह का वेज चिकन है। तो इसमें फिर हमने डाल दिए बॉयल किया हुआ कटहल और कटहल डालकर हमने इसको फिर से वही हाई फ्लेम पर भूनते रहना है जब तक कि घी सेपरेट ना हो जाए। हाई फ्लेम रखिए, पास में खड़े रहिए और कड़छी चलाते रहिए ताकि सब्जी लग भी ना जाए और अच्छे से भून भी जाए। देखिए आप नोटिस करिए इसमें नीचे तेल दिख रहा है हमारा, देखिए इस तरह से। और बहुत ही कम ऑयल में ये सब्जी बन के रेडी हो जाती है। और अगर हम इसको डीप फ्राई पहले करते हैं तो ये बहुत सारा ऑयल पी लेते हैं। तो अच्छे से भूनते जाइए और हाई फ्लेम ही रखनी है गैस की। और जब ये अच्छे से भुन जाएगा फिर हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा आधा गिलास के करीब वाटर। आप इसको सूखा भी बना सकते हैं, बट हल्का सा ग्रेवी वाला बनाएंगे तो आप इसको राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, पर बहुत कम ही ग्रेवी रखिएगा, बहुत सारा पानी नहीं डालना है। आप इसमें डालिए कसूरी मेथी। देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है। कसूरी मेथी डालकर गैस को कर दीजिए लो और ढककर पकाइए मिनट्स के लिए। और टेन मिनट्स के बाद देखिए हमारा ये कटहल बनके बिल्कुल हो गया रेडी। इसको चेक करिए नाइफ के साथ इस तरह से। देखिए चेक करेंगे हम इसको और ये बिल्कुल गल गया है। वाह, it's looking so yummy, कितना अच्छा लग रहा है ना। तो अब हम इसको बस सर्व करेंगे, गैस को कर देंगे बंद। ऊपर से इसको गार्निश करिए धनिया के साथ और बाउल में सर्व करिए। और अगर आपको रेसिपी इजी लगी है, नहीं लगी है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्दी मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।